Hello everyone, welcome back to my channel one vision MBBS। तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Apoptosis के बारे में। देखिए, Apoptosis बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए। ओके, तो हम Apoptosis को दो पार्ट में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे Apoptosis का मतलब देखेंगे, ओके, फिर कॉजेज और मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस के बारे में देखेंगे। ये हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम समझने वाले हैं Apoptosis की मैकेनिज्म, मतलब किस तरह से Apoptosis हमारी बॉडी में होता है। ठीक है, तो इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं Apoptosis की डेफिनेशन से। तो देखिए, Apoptosis क्या है? It is a type of program cell death induced by tightly regulated suicide program. इसका मतलब क्या हुआ? सुसाइड प्रोग्राम एक तरह से क्या होता है, ये Programmed Cell Death है। हमारी खुद की बॉडी की जीनेटिक्स ही हमारी बॉडी के कुछ सेल को मार देती है। ओके, इसे हम कहते हैं Apoptosis. देखिए, हो गई डेफिनेशन। ये क्या है Apoptosis? ये है, it is derived from the Greek word. उसका मीनिंग क्या होता है? Falling off. Falling off का मतलब क्या हुआ? गिर जाना। मतलब कि हमारी पेड़ की जो डाली है वहां पे क्या हुआ, उसकी लीफ वहां पे जुड़ी होती है, वो वहां से निकल जाती है, छूट जाती है, मतलब उसे हम कहते हैं फॉलिंग ऑफ। तो Apoptosis भी उसी तरह के होता है। मतलब कि एक सेल का यहाँ पे देखिए ना, बहुत सारे इस तरह से सेल होते हैं ना। तो Apoptosis क्या करता है, एक सेल जो एक्स्ट्रा सेल होते हैं, मतलब कि अब वो कुछ काम के नहीं है, उसको क्या करता है, जेनेटिकली उसका सुसाइड करवा देता है, मतलब कि उसका Programmed Cell Death करवा देता है। ओके, तो इसे हम कहते हैं Apoptosis. ठीक है, ये जो Apoptosis है ना, उसकी मोस्ट ऑफ the studies किस ऑर्गेनिज्म के ऊपर हुई है, वो हुई है हमारी सी एलिगेंस के ऊपर मोस्ट ऑफ the studies हुई है हमारी Apoptosis की। ठीक है, अब देखिए Apoptosis क्या है। It involve single cell death. Apoptosis में सिर्फ सिंगल सेल की डेथ ही होती है, जबकि हमने नेक्रोसिस में डेथ देखा था ना, मल्टीपल सेल की डेथ होती है, बहुत सारे सेल की डेथ हो जाती है हमारे नेक्रोसिस में, जबकि Apoptosis में सिर्फ सिंगल सेल की ही डेथ होती है। ठीक है, ये हो गए हमारे इंट्रोडक्शन और डेफिनेशन ऑफ the apoptosis के बारे में। अब हम देखने वाले हैं कॉजेस ऑफ the apoptosis. देखिए, कॉजेस दो तरह के हैं Apoptosis के, फिजियोलॉजिकल भी होता है और पैथोलॉजिकल भी होता है। फिजियोलॉजिकल का मतलब क्या हुआ, नॉर्मल कंडीशन में भी होता है, और पैथोलॉजिकल मींस एबनॉर्मल कंडीशन में भी Apoptosis हो सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले नॉर्मल कंडीशन में कब होता है वो देखते हैं। Removal of excess cell during the embryogenesis and developmental process. देखिए इसको समझने के लिए मान लीजिए कि देखिए ये हमारा जो हाथ बनता है ना, ये उंगलियों के बीच में जो ये गैप है ना, ये पहले नहीं होता। एम्ब्रियोजेनेसिस जब हमारी होती है तो ये दोनों यहाँ से जुड़ी, सभी उंगलियां यहाँ से जुड़ी हुई होती है। लेकिन डेवलपमेंटल प्रोसेस में क्या होता है, ये जो है बीच की जो यहाँ पे सेल्स होती है ना, ये क्या, इसके क्या हो जाता है, Apoptosis हो जाता है, और ये जो उंगलियां है इस तरह से एक दूसरे से सेपरेट हो जाती है। ओके, तो ये किससे होता है, ये Apoptosis से ही होता है। तो ये पहला पॉइंट ये है। सेकंड है हमारा elimination of cells after withdrawal of hormonal stimuli. देखिए ना एग्जाम्पल क्या लिखा है, endometrial shedding during the menstrual cycle. देखिए ना मेंस्ट्रुएशन हो कब होता है, जब हमारा LH और FSH बढ़ जाता है हमारी बॉडी में, तब क्या होता है, जो एंडोमेट्रियल लेयर है वो अच्छी तरह से प्रिपेयर हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर हमारा LH और FSH का लेवल अगर हमारी बॉडी में कम हो गया तो क्या होता है, एंडोमेट्रियल शेडिंग हो जाता है, मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल में क्या होता है, ब्लीडिंग हो जाता है ना। यही कह रहा है कि जब हार्मोनल स्टिम्युलाई अगर हम विड्रॉ कर दे, FSH और LH का स्टिम्युलाई अगर हम निकाल ले, मतलब उसका लेवल कम कर दे, तो क्या हो जाता है, जो एंडोमेट्रियल प्रिपेयर हुआ था ना सेल से, तो वो सेल का क्या हो जाता है, Apoptosis, और वो ब्लीडिंग के साथ बाहर निकल जाते हैं, उसे हम कहते हैं एंडोमेट्रियल शेडिंग। तो ये भी प्रोसेस Apoptosis से ही होती है। नेक्स्ट हमारा death of harmful self reactive lymphocyte, मतलब कि सेल्फ रिएक्टिव लिम्फोसाइट जो हमारी बॉडी में बन जाते हैं ना, उसको भी किल करता है हमारी बॉडी, किसकी वजह से, प्रोग्राम सेल डेथ Apoptosis के थ्रू, ठीक है। और death of the cell that have their own purpose, ठीक है। ये हो गया हमारा फिजियोलॉजिकल एग्जाम्पल। अब हम देखते हैं पैथोलॉजिकली Apoptosis किस तरह से होता है। Elimination of cell with damage DNA, मतलब कि कुछ देखिए ना रेडिएशन हमारी बॉडी में, रेडिएशन की वजह से कुछ सेल है उसका डीएनए में डिफॉर्मिटी हो गई, तो वो डिफॉर्म जो डीएनए वाला जो सेल है उसका क्या हो जाता है, हमारी बॉडी में Apoptosis हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है elimination of cell with excessively accumulated misfolded protein. देखिए अगर हमारी बॉडी के किसी भी सेल में एक्सेसिवली मिसफोल्डेड प्रोटीन का अगर एक्यूमुलेशन हुआ तो वहां पे क्या होगा, ईआर स्ट्रेस, और उसी सेल का क्या हो जाएगा, फिर ईआर स्ट्रेस की वजह से Apoptosis हो जाएगा। नेक्स्ट है death of the cell in infection. Infection अगर हमारी बॉडी के किसी भी सेल में वायरल इन्फेक्शन हुआ, मान लीजिए हेपेटाइटिस बी का, तो काउंसिल में बॉडी होती है ना, बन जाती है ना हेपेटाइटिस बी की वजह से, उसका क्या हो जाता है, डेथ हो जाता है। और नेक्स्ट हम देख सकते हैं कि अगर एड्स में हम देखते हैं, अगर एग्जांपल हम एड्स ले लें तो एड्स में क्या होता है, एड्स HIV के जो वायरस है वो कहाँ पे होते हैं, CD4+ T cell में होते हैं। तो उसको हमारी बॉडी में CD4+ T cell अगर डिटेक्ट हो गया उसमें HIV, तो क्या करता है, उस सेल का Apoptosis हो जाता है। ठीक है, तो ये हो गया pathological causes of the apoptosis. अब हम देखते हैं मॉर्फोलॉजी ऑफ the apoptosis. देखिए मॉर्फोलॉजी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि इस बॉडी में Apoptosis हुआ है, मतलब कि इस सेल में Apoptosis हुआ है, वो आप कैसे जान सकते हैं, तो वो हम जान सकते हैं मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स के थ्रू। सिर्फ चार ही आपको याद रखना है। कौन कौन से? सबसे पहला है सेल श्रिंकेज। अगर बॉडी में मतलब कि सेल में Apoptosis हुआ तो उस सेल का क्या हो जाएगा, श्रिंकेज हो जाएगा। ये क्या है, अर्लीएस्ट फीचर है। ठीक है, सेकंड है हमारा क्रोमेटिन कंडेंसेशन। अगर Apoptosis वाले सेल में क्या हो जाता है, क्रोमेटिन का कंडेंसेशन हो जाता है, और कहाँ पे, पेरिफेरल रीजियन पे। मतलब कि ये सेल है ना, तो उसमें जो क्रोमेटिन है वो पेरीफेरी पे कंडेंस हो जाता है इस तरह से। ठीक है, और it is the most characteristic features. Okay, apoptosis का मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स कौन सा है, chromatin condensation at the peripheral. ठीक है, ये हो गया सेकंड और most important point. Third one is plasma membrane. देखिए ये आपको अच्छी तरह से समझना है। अगर हमारे किसी भी सेल में Apoptosis हुआ तो उसमें क्या होता है कि जो सेल, अगर मान लीजिए इस सेल में Apoptosis हुआ तो इसके जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना सेल की, वो कैसी रहती है, इंटैक्ट रहती है। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के इंटैक्ट रहने से क्या होता है, वहाँ उस जगह पे जहाँ पे वो सेल प्रेजेंट है वहाँ पे इन्फ्लामेशन एब्सेंट होता है, मतलब कि इन्फ्लामेशन नहीं होता। आपने नेक्रोसिस में देखा था ना कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन इंटैक्ट नहीं रहती, तो उसकी वजह से क्या होता है, इन्फ्लामेशन होता है। ये डिफरेंस हो गया दोनों के बीच में। ठीक है, ये थर्ड वन। और लास्ट और फोर्थ पॉइंट कौन सा है मॉर्फोलॉजी में, plasma membrane blebs are formed, it will result in apoptotic body. देखिए ये हमारी सेल, अगर इस सेल में Apoptosis हुआ तो यहाँ पे क्या हो जाता है, इस तरह से ब्लेब्स का फॉर्मेशन हो जाता है, ओके, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। और ये जो ब्लेब्स है यहाँ से सेपरेट हो जाता है सेल में से, और इस तरह की वैक्यूल्स का फॉर्मेशन करते हैं जिसे हम कहते हैं एपोप्टोटिक बॉडीज। ठीक है, और जो एपोप्टोटिक बॉडीज के बारे में अगर आपको पूछे तो आपको कह देना है it is a densely eosinophilic body with peripheral aggregation of chromatin. ठीक है, एपोप्टोटिक बॉडी क्या है, it is a densely eosinophilic body with peripheral aggregation of chromatin. तो ये हो गया हमारी मॉर्फोलॉजी ऑफ the apoptosis. अब हम Next Video में देखने वाले हैं, अच्छी तरह से समझने वाले हैं mechanism of the apoptosis. Thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching.